नमस्कार मस्रूम फार्मिंग के लिए कैसे अपने पास उपलब्ध जो सामान है उसको काम में लेकर कम से कम पैसे में जोपड़ी कैसे तयार करे खाद कैसे तयार करे यह सब चीजे मैं कर रहा हूं और यही सब चीजे आपको दिखा रहा हूं अब यह देखिए आप कि यह मैंने अपने बाग में इस तरह से यह मौरिंगा के सहजन के पेड़ लगाए हुए हैं जो कि मेरे मुर्गों के पॉल्ट्री फार्म में भी काम आते हैं इनकी कटाई कर दिये मैंने मौरिंगा जो की एक बहुत ही सुपर फूड में मानने जाने वाली वन्सपती है इसका पत्तियां भी यूजोती है इसके इसका गोंद भी यूजोता है फलियां फूल भी यूजोती है पत्तियों का पाउडर आजकल काफी चल रहा है इस तरह मैंने दूसरे पेड़ों के इन ही लकडियों से मैंने ये चारो तरफ जोपडी खड़ी कर दिये हैं वह तक आप देखिए ये जोपडी मैंने 20 भाई 15 में बना रखी है 14 के असपास एरिया है 15 भी नहीं है इसका एक फायदा ये होगा कि इस तरह से लकडिया मैंने रोप दिये हैं अब ये गिली लकडिया और उसकी लकडिया कि अगर रोप देते हैं तो इसकी लकडिय वहीं से ही चालू हो जाती है और पेड़ बन जाता है तो इस तरह मैंने ये जोपडी बना दिये इसमें चारों तरफ लकडिया है तो अब लकडिया दीरे-दीरे पेड़ बनना सुरू होंगे में से कुछ जल भी जाएंगी और नेक्स्ट यहर तक यह पूरी तरह से कवर्ड एक जोपड़ी नुमा अब इसको क्या बोले पेड़ों का जोपड़ी नुमा एक घरसा बन जाए यह यानि मैंने कुछ भी इसके लिए भी पर्चेज नहीं किया इसरब मुझे पॉलिथीन जो इसके चारों तरफ लगानी है और उपब जो डालनी है वह पर्चेज करनी है इस तरह से यह एरिया बना रहा हुँत तो बैस्म फार्मिंग के लिए या कोई भी फार्मिंग के के लिए आप कम से कम पर्चेज की होई रिसोर्स अपने पास उपलब्द रिसोर्स से ही कैसे सब चीजे कर सकते खाथ के लिए मैंने आपको बताया कि गहूं का भूसा मेरे पास होता ही है पॉल्ट्री आप आप सब्सक्राइर है तो मुझे अलग से पर्चेज करने वाली चीज है तो तो इसकी अलावाब अपने पास यहां से बना रहा हूं कि आ एफ यह उस तरह आप कम से कम कोस्टिंग लेकर और का फार्मिंग करते हैं तो आपको कुछ बचत दिखाई देगी वारना फार्मिंग में सभी को पता है कि लोग बाग इसी वज़े से धीरे-धीरे कि खेती के कामों से दूर बागते जा रहे तो कि उसमें खर्चा इतना जादा हो जाता है लेकिन बचता बहुत कम है इस वज़ेशका ॉनंसे दूर हो रहे हैं महनत कफी जादा होती हनु को लेकिन इस तरह से अगर आप कम से कम खर्चा करके अपनी ये व्योस्ति तरीके से बनाते हैं तो जरूर मार्जिन में लेगा खीक है धन्यवाद दोस्ता